Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में, जहां पर सवाल ये था कि क्या किसी नाजायज़ बच्चे को पिता की सरकारी नौकरी में कंपनसेट जॉब का बेनिफिट दिया जा सकता है या फिर नहीं। सब कुछ जानेंगे, वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं case Mukesh Kumar and another versus Union of India case के बारे में, और इस केस की सुनवाई justice U U Lalit and justice S Ravindra Bhat and justice PS Narasimha Rao की बेंच कर रही थी। हिंदू law के अनुसार अगर कोई व्यक्ति हिंदू है और मैरिड है, इसके बावजूद भी वो अगर बिना तलाक लिए पत्नी के जिंदा रहते वो किसी दूसरी महिला से मैरिज कर लेता है तो हिंदू मैरिज एक्ट के तहत ऐसी शादी को मान्यता नहीं दी जाती। मगर उस शादी से अगर बच्चे पैदा होते हैं तो वो लीगल माने जाते हैं। तो मामले की बात करें तो ये मामला था कि एक मृतक कर्मचारी की दूसरी पत्नी के बेटे ने कंपनसेट जॉब के लिए अप्लाई किया था, जिसे रेलवे बोर्ड ने ये कहकर खारिज कर दिया था कि वो कर्मचारी की दूसरी पत्नी का बेटा है और उसे नौकरी नहीं दी जा सकती। और उस फैसले को पटना सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ट्रिब्यूनल ने और बाद में पटना हाई कोर्ट ने भी सही मान लिया था। फिर ये मामला पहुंचा सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये मामला भारत संघ वर्सेस VR Tripathi के केस में आए जजमेंट को कवर कर सकता है। इस जजमेंट में ये माना गया था कि केवल इस आधार पर कि वो दूसरी पत्नी का बच्चा है, अनुकंपा के आधार पर यानी कि कंपनसेट जॉब पाने से वंचित नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने कहा कि हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 16 में दूसरी पत्नी से पैदा हुए बच्चों को भी मान्यता दी गई है, तो अगर ऐसे बच्चों को उनका अधिकार ना दिया गया तो ये संविधान के आर्टिकल 14 का उल्लंघन हो जाएगा। इसलिए कोर्ट ने कहा कि अगर कानून ऐसे बच्चों को लीगल मानता है तो किसी को भी ये अधिकार नहीं है कि उन्हें उनके अधिकार से वंचित कर दे। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि उनकी एप्लीकेशन पर कि डिवीज़न उनकी एप्लीकेशन पर 3 महीने के अंदर अंदर कोई सुनवाई करे और अपना फैसला सुनाए। तो फ्रेंड्स, ये था सुप्रीम कोर्ट का एक लेटेस्ट जजमेंट कंपनसेट जॉब के ऊपर। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।